Shut up and sit down.
पाठ 3, तुलसीदास। रामचरितमानस का पाठ प्रायः हर घर में होता है। क्या आप जानते हैं कि इसकी रचना किसने की है? तुलसीदास ने। रामचरितमानस और तुलसी देश भर में प्रसिद्ध है। पढ़े लिखे हो या अनपढ़, गरीब हो या अमीर, रामचरितमानस और तुलसीदास में सबकी श्रद्धा है। रामचरितमानस में राम की कथा है। अयोध्या के राजा दशरथ के पुत्र राम की। दशरथ के 4 पुत्र थे। चारों में परस्पर गहरा प्रेम था। राम इनमें सबसे बड़े थे, सबके आदर के पात्र थे और राम भी सबसे प्रगाढ़ प्रेम करते थे। रामचरितमानस में राम और भरत के प्रेम की चर्चा अनेक स्थानों पर हुई है। अयोध्या कांड में यह प्रसंग बड़ा ही मार्मिक बन पड़ा है। इस पाठ में हम उसके एक छोटे से अंश का अध्ययन करेंगे। उद्देश्य। इस पाठ को पढ़ने के बाद आप भरत और राम के प्रेम की गहराई का वर्णन कर सकेंगे। बड़े भाई राम के प्रति भरत की आदर भावना का उल्लेख कर सकेंगे। भरत के चरित्र की विशेषताओं की सूची बना सकेंगे। निर्धारित उदाहरणों के आधार पर तुलसी की भाषा और शिल्प सौंदर्य की विशेषताओं का उल्लेख कर सकेंगे। 3.1 मूल पाठ। आइए सर्वप्रथम संपूर्ण काव्यांश को एक बार पढ़ ले। भरत का भ्रातृप्रेम, रामचरितमानस से उद्धृत। सुनि मुनि बचन राम रुख पाई, गुरु साहिब अनुकूल अधाई। लखी अपने सिर सबु छरु भारू, कही न सकही कछु करही बिचारू। पुलकी शरीर सभा भय ढाढ़े, नीरज नयन नेह जल बाढ़े। कहब मोर मुनि नाथ निबाहा, एहि तय अधिक कहो मैं कहा। मैं जानऊ निज नाथ सुभाऊ, अपराधीहु पर कोह न काऊ। मो पर कृपा सनेहु बिसेसी, खेलत खुनिस न कबहू देखी। शिशुपन ते परिहरेउ न संगु, कबहू न कीन्ह मोर मन भंगु। मैं प्रभु कृपा रीति जिय जोही, होरहु खेल जितावही मोही। दोहा। महु सनेह सकोच बस सन्मुख कही न बैन, दर्शन त्रिपित न आजु लगी प्रेम पियासे नैन। विधि न सकेऊ सही मोर दुलारा, नीच बीच जननी मिस पारा। यहू कहत मोई आजु न शोभा, अपनी समुझी साधु सुचि को भा। मातु मंदी मैं साधु सुचाली, उर अस आनत कोटि कुचाली। फरे की कोदव बाली सुसाली, मुक्ता प्रसव की संबुक काली। सपने हूँ दोष कलेसु न काहू, मोर अबाग उदधि अवगाहू।
बिनु समुझै निज अघ परिपाकू, जारेउ जाय जननी कही काकू। हृदय हेरि हारेउ सब ओरा, एक ही भांति भले ही भल मोरा। गुरु गोसाई साहिब सिय रामू, लागत मोही नीक परिणामु। दोहा। साधु सभा गुरु प्रभु निकट, कहु सुथल सती भाव। प्रेम प्रपंचु की झूठ फुर, जानहि मुनि रघुराऊ। शब्दार्थ। अनुकूल अधाई, पूर्णतः अपने पक्ष में। नीरज नयन, कमल जैसे नेत्र। पुलकी, रोमांचित होकर। मुनिनाथ, वशिष्ठ। कहव मोर, मुझे जो कहना था। निबाहा, निभा दिया, मेरी ओर से कह दिया। कोह, क्रोध। सनेहु, स्नेह। विशेषी, विशेष। खुनिस, रंजिश, अप्रसन्नता। परेहु रेहु न, नहीं छोड़ा। जिय जोही, हृदय में देखा है। महू, मैंने भी। कहीं न बैन, बात नहीं कही। त्रिपित, तृप्त। विधि, विधाता। जननी मिस, माँ के बहाने। बिचू पारा, अंतर पैदा कर दिया। सुचाली, सदाचारी। कुचाली, दुराचारी। को भा, कौन हुआ। फरई, फलती है। कोदव, कोदो, एक प्रकार का मोटा अनाज। सुसाली, एक प्रकार का शाली नामक धान। संबुक, घोंघा। मुक्ता, मोती। काहू, किसी को भी। उदधि, सागर। अवगाहू, अथाह। अघ, पाप। परिपाकु, फल, परिणाम। काकू, व्यंग्य। नीक, अच्छा। हेरी, देखकर। परिणामु, परिणाम। सती भाऊ, सच्चे मन से। प्रपंचु, कपट। 3.2 बोध प्रश्न। 1। सिसुपंते परिहरेउ न संगु, कबहु न कीन मोर मन भंगु। उपर्युक्त पंक्ति कौन किसके बारे में कह रहा है? क. कौन डैश। इसका उत्तर है भरत। ख. किसके बारे में? इसका उत्तर है राम।
2. प्रभु कृपा की रीति किस पंक्ति से प्रकट हो रही है? क. नीरज नयन नेह जल बाढ़े। ख. खेलत खुनीस न कबहू देखी। ग. हारेहु खेल जीतावही मोही। घ. लागत मोही नीक परिणामो। इसका सही उत्तर है ग. हारेहु खेल जितावही मोही। 3. भरत मां के प्रति अपराध भाव से ग्रस्त है क्योंकि क. कैकई ने राम को वनवास दिया। ख. कैकई ने भरत से परामर्श नहीं किया। ग. भरत कैकई को भी चित्रकूट ले आया। घ. भरत ने कैकई को बुरा भला कहा। इसका सही उत्तर है क. कैकई ने राम को वनवास दिया। 3.3 आइए समझें भरत का भ्रातृप्रेम। आइए भरत का भ्रातृप्रेम के प्रथम अंश को पुनः पढ़ें। सुनि मुनि बचन राम रुख पाई, गुरु साहिब अनुकूल अधाई। लखी अपने सिर सबु छरु भारू, कही न सकही कछु करही बिचारू। पुल की शरीर सभा बय ढाठ है, नीरज नयन नेह जल बाढ़ है। कहब मोर मुनि नाथ निबाहा, एहि तय अधिक कहो मैं कहा। मैं जानऊ निज नाथ सुभाऊ, अपराधियों पर कोह न काऊ। मो पर कृपा सनेहु विशेषी, खेलत खुनिस न कबहू देखी। शिशुपन ते परिहरेउ न संगु, कबहू न कीन मोर मन भंगु। मैं प्रभु कृता रीति जिय जोही, होरहु खेल जितावही मोही। मोहु सनेह सकोच बस, सन्मुख कही न बैन। दर्शन त्रिपुत न आजू लगी, प्रेम पियासे नैन। प्रसंग। आप यह तो जानते ही हैं कि सीता और लक्ष्मण सहित राम के वन चले जाने पर अयोध्यावासी बड़े दुखी हुए थे। राम के छोटे भाई भरत को सबसे अधिक दुख हुआ था। बता सकते हैं क्यों? कैकई ने राजा दशरथ से राम के लिए वनवास और भरत के लिए राज्याभिषेक का वरदान मांगा था। भरत के लिए यह बात अकल्पनीय थी। राजगद्दी पर तो बड़े भाई का अधिकार होता है, किंतु यहाँ उन्हें वनवास दे दिया गया। भरत को लगता था कि इस सब के दोषी वही है। इससे भरत को अपयश मिल सकता था। इसलिए भरत अपने कुलगुरु वशिष्ठ और राज परिवार सहित अयोध्या के नागरिकों को साथ लेकर राम को लौटाने के लिए वन की ओर चल पड़े। तुलसी ने रामचरितमानस के अयोध्या कांड में उसी अवसर का वर्णन किया है।
अर्थ, मुनि के वचन सुनकर और श्री रामचंद्र जी का रुख अपने पक्ष में पाकर गुरु तथा स्वामी को पूर्णतः अपने अनुकूल जानकर सारा बोझ अपने ही ऊपर समझकर भरत जी कुछ कह नहीं पा रहे थे। वे विचार करने लगे। शरीर से पुलकित होकर वे शरीर में सभा में खड़े हो गए। उनके कमल के समान नेत्रों में प्रेमाश्रुओं की बाढ़ आ गई। वे बोले, मेरा कहना तो मुनिनाथ ने निभा दिया। जो कुछ मैं कह सकता था वह उन्होंने ही कह दिया। इससे अधिक मैं क्या कहूँ? अपने स्वामी राम का स्वभाव मैं जानता हूँ। वे अपराधी पर भी कभी क्रोध नहीं करते। मुझ पर तो उनकी विशेष कृपा और स्नेह है। मैंने खेल में भी कभी उनकी अप्रसन्नता नहीं देखी। बचपन से ही मैंने उनका साथ नहीं छोड़ा और उन्होंने भी मेरे मन को कभी नहीं तोड़ा। मेरे मन के प्रतिकूल कभी उन्होंने कोई काम नहीं किया। मैंने प्रभु की कृपा करने की रीति को हृदय से भली भांति देखा है, अनुभव किया है। मेरे हारने पर भी खेल में प्रभु जिताते रहे हैं। मैंने भी प्रेम और संकोचवश कभी उनके सामने मुंह नहीं खोला। प्रेम के प्यासे मेरे नेत्र आज तक प्रभु राम के दर्शन से तृप्त नहीं हुए। व्याख्या। चित्रकूट में राम ने भरत के स्वभाव की बड़ी प्रशंसा की। उनका रुख देखकर वशिष्ठ ने भरत को संकेत दिया कि वे अपने हृदय की बात राम के समक्ष रखें। यही तो भरत चाहते थे। वे ऐसे अवसर की प्रतीक्षा में ही थे कि कब गुरु वशिष्ठ और राम दोनों अनुकूल हो। अवसर प्राप्त होने पर उनके शरीर में सिहरन हुई। वे सभा के समक्ष बोलने के लिए खड़े तो हुए, पर बोलने से पूर्व उनकी आंखों से प्रेम के आंसू बह चले। फिर बोले, मुझे जो कहना था वह तो मुनियों में श्रेष्ठ गुरु वशिष्ठ ने स्वयं ही कह दिया। मैं उससे अधिक क्या कहूँ? मैं अपने भाई राम के स्वभाव से बचपन से ही परिचित हूँ। मैंने उन्हें कभी भी अपराधी पर क्रोध करते नहीं देखा और मुझ पर तो उनकी विशेष कृपा रही है। बचपन में आपस में खेलते समय भी मैंने उन्हें कभी अप्रसन्न नहीं देखा। मेरे बड़े भाई की मुझ पर सदैव इतनी अधिक कृपा रही है कि यदि मैं कभी खेल हार जाता तो भी वे मुझे जिता ही देते थे। मैंने तो बचपन से ही कभी उनका साथ नहीं छोड़ा और सदा यह पाया कि उन्होंने मेरा मन कभी नहीं दुखाया। यह राम का बड़प्पन है कि वे कभी किसी का मन नहीं तोड़ते।
क्या आप बता सकते हैं कि भरत के इस कथन के पीछे क्या अभिप्राय हो सकता है? जी हाँ, यहाँ दो अभिप्राय प्रतीत होते हैं। एक तो यह कि वे स्पष्ट कह रहे हैं कि मैंने बचपन से ही राम का साथ कभी नहीं छोड़ा, अब इतनी दीर्घ अवधि के लिए उनका वियोग मैं कैसे सह सकता हूँ। दूसरा संकेत और भी महत्वपूर्ण है, वह है कबहु न कीन मोर मन भंगु, अर्थात राम ने कभी भी भरत का दिल नहीं दुखाया। अतः आज भी उन्हें विश्वास है कि राम उनका मन नहीं तोड़ेंगे और उनके आग्रह पर वापस अयोध्या लौट चलेंगे। किसी पर कृपा करने की राम की रीति भी भरत को ज्ञात है। उन्होंने इस रीति पर मनन किया है और पाया है कि वे तो हारे हुए को भी जिता देते हैं। भरत कहते हैं कि मैंने प्रेम और संकोच के कारण उनके सामने कभी मुख नहीं खोला। शिष्टाचार की परंपरा रही है कि बड़ों के सामने उद्दंडता का व्यवहार नहीं किया जाता। बड़ों के सामने मुख खोलना उनका अनादर है, जो भरत ने कभी नहीं किया। वे तो बस राम का दर्शन ही करते रहे, किंतु दर्शनों से भी आज तक तृप्त नहीं हुए। उनकी आंखें सदा प्रेम की प्यारी ही बनी रहीं।